शेर का घमंड एक बड़े से जंगल में शमशेर नाम का एक बड़ा और ताकतवर शेर रहा करता था. उसकी ताकत और तेज दहाड से जंगल का हर एक जानवर उससे डरता था. शेर जंगल का राजा था और उसे इस बात का बहुत घमंड था. उसे लगता था कि वो जंगल में जो चाहे वो कर सकता है. एक दिन शहर का राजा जंगल में घूमने निकला. घूमते घूमते वो शेर एक राज्य की तरफ आ गया. वहां उसने देखा कि उस राज्य के राज्य एक बड़े से हाथी पर आसान लगा कर अपने राज्य के चक्कर लगा रहा है. उसे देख कर शेर के मन में भी हाथी पर आसन लगा कर बैठने का उपाय सुझा. शेर जंगल की तरफ वापिस आ गया और उसने जंगल के सभी जानवरों को बताया और आदेश दिया कि हाथी पर एक आसन लगाया जाए. बस क्या था? शेर ने जैसे ही आदेश किया, जट से जंगल के सबसे बड़े हाथी पर आसन लग गया. शेर उचल कर हाथी पर लगे आसन में जा बैठा और अपनी तेज दहाड के साथ उसने हाथी को चलने के इशारा दिया. शेर के नीचे गिरते ही सारे जानवर जोर-जोर से हसने लगे. शेर की एक टांग भी तूट गई और फिर शेर खड़ा होकर कहने लगा, इससे अच्छा पैदल चलना ही ठीक होता है.